Hello friends, welcome to S K creativity. आज हम एक बैग बनाएँगे जो कि बिल्कुल सिंपल सा बैग है और इसको आप potli bag की तरह भी यूज़ कर सकते हो। तो सिंपल से कपड़े का, कॉटन के कपड़े का मैं ये जो potli bag है वो बनाऊँगी। तो बहुत ही सिंपल तरीके से बनाऊँगी। अगर आपको वीडियो अच्छा लगेगा तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। अगर आप मेरे चैनल पे नए हो और वीडियो को पहली बार देख रहे हो, आपको मेरा वीडियो यूज़फुल लगता है तो आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो आइए फ्रेंड्स शुरू करते हैं इसके बनाना। तो ये मैंने एक कपड़ा ले लिया है, दो कपड़े लूँगी मैं, एक जो मेन फैब्रिक है और एक जिसकी मैं पाइपिंग लगाऊँगी। तो ग्रीन कलर का कपड़ा मैंने ये लिया है और ये एक गाजरी कलर का मैंने लिया है कपड़ा, कंट्रास्ट इसका बहुत ही अच्छा लगेगा। तो कपड़ा मैंने ये कट कर लिया है, सोलह बाई पंद्रह का मैंने कट किया है। इसका आप जितना भी साइज़ का बनाना चाहते हो बना सकते हो, जितना भी आपके पास कपड़ा हो। और नीचे से इसको गुलाई लगा लूँगी, तो गुलाई में मैं इसको बनाऊँगी। तो ये मैंने इसकी लाइनिंग भी कट कर लूँगी मैं। तो अंदर वाले साइड को मैंने ये लाइनिंग ग्रीन कलर की कट कर ली है। अब हम लाइनिंग के साथ इसको जोड़ेंगे। तो आप पूरा वीडियो देखना कि कैसे मैं इसको बनाती हूँ। तो इसको ऊपर वाली साइड से मैं पहले सिलाई लगा लूँगी और इसको उल्टा लेंगे फिर। तो ये मैंने इस पर सिलाई लगा ली है और इसको ऐसे रख के और लाइनिंग वाली साइड को हम एक सिलाई लगा लेंगे ताकि जो अंदर वाला मार्जिन वाला कपड़ा था ना वो हमारा सिलाई में दब जाए। तो एक सिलाई मैं इसके ऊपर लगा लूँगी, एक मोटे टांके की सिलाई लगा लगाकर इसको जो एक्स्ट्रा हमने मार्जिन जो रखा था अंदर वाली साइड उसको सिलाई लगा देंगे उसके ऊपर ताकि ये बैठ जाए और इसके साथ फिनिशिंग भी अच्छी आती है। तो चारों तरफ से अब मैं लाइनिंग को अटैच कर लूँगी, ये देखो ऐसे, और पूरा गुलाई में इसको लाइनिंग को पूरा अटैच कर लूँगी और थोड़ा सा जो एक्स्ट्रा है उसको नीचे से कट कर दूँगी। तो दोनों पीस की मैं लाइनिंग अटैच कर लेती हूँ। ये देखो नीचे लाइनिंग लगा के इसको मैंने अटैच कर लिया है। अब ये जो दूसरा पीस है इसका मैं एक पट्टी कट करूँगी। तो दो इंच चौड़ी मैं पट्टी कट करूँगी और जितनी हमारी बैग की चौड़ाई है उतनी चौड़ी हम पट्टी लेंगे। और जहाँ पे हमने डोरी डालनी है इसमें उसके लिए ये पट्टी हम तैयार करेंगे। तो ये देखो दो इंच चौड़ी मैंने ये पट्टी कट कर ली है।
दो इंच चौड़ी। तो इसको तैयार करते हैं अब। तो दोनों कोने इसको जो है हम स्टिच कर लेंगे। ये इस साइड से भी ऐसे फोल्ड करके एक सिलाई लगा लूँगी और ऐसे ही दूसरी साइड से भी मैं फोल्ड करके एक सिलाई लगा लूँगी। ऐसे दोनों साइड से सिलाई लगा के फिर मैं दिखाती हूँ आपको कैसे हमने इसके ऊपर अटैच करना है इसको। तो ऊपर से मैंने ढाई इंच पे निशान लगाया है। ढाई इंच पे निशान लगा के इस पर हम पट्टी लगाएँगे। तो बहुत ही आसान तरीका है ये potli bag बनाने का, डोरी डालने के लिए जो हमने एक बनाना है ना, जैसे नेफा होता है, वैसे ही बनाएँगे। तो एक मैं इस पर लाइन लगा लूँगी अच्छे से, ताकि हमारी जो ये पट्टी है बिल्कुल सीधी आए और बिल्कुल भी टेढ़ी मेढ़ी ना आए। तो ऊपर से हमने ढाई इंच छोड़ लिया है और यहाँ से हम एक एक इंच का निशान लगाकर वहाँ से पट्टी को अटैच करेंगे। तो ये एक इंच का देखो मैंने यहाँ पे निशान लगाया है और दूसरी साइड भी एक इंच का निशान लगा लूँगी और एक इंच छोड़ के हमने इसको पट्टी को लगाना है। तो आधा इंच तो हमारा दबाव में भी जाएगा, मार्जिन भी है इसका जो बैक में हम स्टिच करेंगे। तो आधा इंच हमारा, आधा आधा इंच हमारा ये मार्जिन के लिए रह गया और एक इंच पे हमने ये लगा दिए देखो ऐसे फोल्ड करके और इसको हमने अटैच कर देना है दोनों पल्लों पे, आगे वाले पे भी और पीछे वाले पे भी। तो हमने ये बराबर से रखना है पूरा जो एक ढाई इंच का रखा है ना हमने तो बैक वाले पे भी ऐसे ही हम इसको लगा देंगे। तो दोनों पे देखो मैंने ये पट्टियाँ जो हैं अटैच कर ली हैं। तो ये देखो यहाँ से हम डोरी इंसर्ट करेंगे, इसमें डालेंगे डोरी को, पिरोएंगे यहाँ से। तो दोनों साइड से देखो ये ओपन है ना, तो इसमें से ही डोरी हम डालेंगे। तो अब इसके हम हैंडल तैयार करेंगे। तो हैंडल भी मैं इसी के लिए लगाऊंगी जो ये कंट्रास्ट वाला इसके साथ मैंने कपड़ा लिया है। तो जितने भी चौड़ा आप लेना चाहते हो ले सकते हो। तो मैंने ये तीन, साढ़े तीन इंच लिया था। अब इसको फोल्ड कर लेंगे और पट्टी तैयार कर लेंगे जो हैंडल के लिए पट्टी हमें चाहिए। और साइड से मैंने चार चार इंच छोड़ा है और इसको हैंडल को अटैच कर लेंगे। तो ये देखो ये हैंडल मैंने अटैच कर लिए हैं। तो बिल्कुल नीचे से मैं लेकर आई हूँ अटैच, मैंने नीचे से लगाए हैं हैंडल को ताकि ये देखने में अच्छे लगें। तो ये देखो कितनी सफाई के साथ हमारे हैंडल बन के तैयार हो गए। अब हमने सिंपल तरीके से ही इसको स्टिच कर देना है, बिल्कुल बराबर रख के, और पूरा यहाँ से गुलाई में इसको सिलाई लगा देंगे ऐसे, और गुलाई में पूरा स्टिच कर लेंगे।
तो ये देखो सिलाई मैंने लगा ली है। और अब एक उरे पट्टी मैंने कट की है, ये मैं इसके ऊपर लगा दूँगी। इस पट्टी का मेन मकसद यही होता है, एक तो हमारे बैग की फिनिशिंग अच्छी आ जाती है और इसकी जो है मजबूती भी बढ़ जाती है। तो यहाँ हमने उरे पट्टी लगानी है क्योंकि हमने इसकी गुलाई बनाई है ना तो हमने उरे पट्टी ही लगानी है। अगर हम बिल्कुल सीधा बैग बना रहे हैं, हमने गुलाई नहीं दी है तो हम सीधी पट्टी भी लगा सकते हैं इसके ऊपर। लेकिन गुलाई बनाई है ना तो इसलिए हमें इस पर उरे पट्टी ही लगानी पड़ेगी। तो उरे पट्टी मैं इस पर पूरे लगा लूँगी सफ़ाई के साथ। इसके साथ हमारे बैग की जो मजबूती है बढ़ जाती है और फिनिशिंग भी आती है, धागे वगैरह नहीं निकलते। तो ये देखो मैंने ना कपड़े की ही डोरी बना ली है। तो उरेब कपड़े की नहीं, ये सीधे कपड़े की मैंने डोरी बनाई है। तो ये डोरी को मैं इसके बीच पिरो लूँगी। और जहाँ से मैंने इसको पिरोना शुरू किया है ना, वहीं पे ही इसका दूसरा सिरा मैं निकालूँगी, वहीं पे इसको ख़त्म करूँगी। और एक साइड से पिरोना शुरू करूँगी, वहीं पे ही इसको डोरी को हम लेकर आएंगे। तो दोनों साइड पे मैं डोरी इसके पिरो लेती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ। बहुत ही सुंदर और बहुत ही आसान तरीके से ये बैग जो है आप घर पे बना सकते हो। कोई भी आपके पास कपड़ा पड़ा हो या कोई पुराना कपड़ा पड़ा हो, उसी के साथ भी आप ये बैग जो है तैयार कर सकते हो। तो मैंने ये सर्कल कट कर लिया है, इसी का मैं कपड़े का ही एक दोनों साइड में इसके टसल लगा दूँगी। तो कपड़े के ही बना के मैंने इस पर टसल लगा दिए हैं। सर्कल कपड़ा मैंने कट कर लिया था और दोनों साइड से ऐसे फोल्ड करके मैंने इसको स्टिच कर दिया। तो फ्रेंड्स बताना आपको कैसा लगा ये वीडियो। तो ये देखो बैग हमारा बनके तैयार हो गया। तो ये दोनों मैंने टसल लगा लिए हैं और ऐसे खींचेंगे तो बिल्कुल potli bag की तरह हमारा ये बैग बन के तैयार हो गया। और बहुत ही सुंदर सा, कोई भी डिज़ाइनिंग आप इसके ऊपर करना चाहते हो तो कर सकते हो। कोई इसमें क्विल्टिंग करना चाहते हो, क्विल्टिंग वाला बैग भी मैं आपके साथ वीडियो शेयर करूँगी। तो ये बिल्कुल सिंपल से तरीके से मैंने आपको सिखाया है ताकि बहुत ही आसान से, आसानी से आप भी ऐसा बैग घर पर बना सको। तो बिल्कुल इजी है ये बनाना। तो फ्रेंड्स बताना आपको कैसा लगा ये वीडियो। ओके फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए okay, bye bye and take care.